हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। आज हम लोग jcert 7 class science का चैप्टर 5 का Question answer करने वाले हैं। चैप्टर 5 का नाम है reshresewastra। क्लियर है? तो वीडियो के साथ बने रहिए और कहीं पर दिक्कत होगी तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं Question answer की ओर। सबसे पहला नंबर देखिए, सही विकल्प का चयन करें। पहला नंबर, निम्नांकित में से किसी से ऊन रेशा प्राप्त नहीं किया जा सकता। तो पहला देखिए बकरी, बकरी से तो किया जा सकता है। दूसरा है लामा, लामा से भी किया जा सकता है। फिर सी, सी है अल्पेका, इसे भी किया जा सकता है। फिर डी है कीट, तो कीट से नहीं किया जा सकता है। हाँ, रेशम कीट से रेशम प्राप्त किया जा सकता है, ऊन नहीं। क्लियर है ना? अब देखिए दूसरा नंबर का क्वेश्चन, निम्नांकित में से कौन सा रेशम का प्रकार नहीं है? तो ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है ए ऑप्शन है मलबेरी, ऑप्शन बी है तसर, ऑप्शन सी है मूंगा और ऑप्शन डी है कीट। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कीट। कीट रेशम का प्रकार नहीं है। क्लियर है? अब देखिए थर्ड नंबर, तीसरा नंबर, रेशम कीड़ा है। Option A caterpillar, option B cocoon, option C सलम, ऑप्शन डी इनमें कोई नहीं। तो आंसर हो जाएगा ए नंबर कैटरपिलर। क्लियर है? उसके बाद देखिए चार नंबर, निम्नांकित में कौन ऊन नहीं देता है? क्लियर है? ऑप्शन ए याक, ऑप्शन बी ऊंट, ऑप्शन सी बकरी, ऑप्शन डी कुत्ता। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कुत्ता। क्लियर है? अब हम लोग बढ़ेंगे दूसरे नंबर की ओर। अब देखिए दूसरा नंबर का क्वेश्चन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। क्लियर है? खाली स्थान को भरना है। ए नंबर देखिए, खाली स्थान एवं खाली स्थान से जांतव रेशे प्राप्त किए जाते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऊन एवं रेशम से जांतव रेशे प्राप्त किए जाते हैं। जांतव रेशे मतलब वैसे रेशे जो जंतु से प्राप्त होते हैं। क्लियर है ना? तो ऊन और रेशम दो ऐसे रेशे हैं जिसको हम लोग जानवर से प्राप्त करते हैं। अब देखिए बी नंबर, ऊंट के खाली स्थान का उपयोग ऊन के लिए किया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऊंट के बालों का उपयोग ऊन के लिए किया जाता है। अब देखिए सी नंबर, ऊन के लिए भेड़ों के बालों की कटाई सामान्यतः खालिस्तान मौसम में किया जाता है। तो आंसर हो जाएगा ऊन के लिए भेड़ों के बालों की कटाई सामान्यतः गर्मी मौसम में किया जाता है। क्लियर है? अगर गर्मी मौसम में ना करके ठंडा मौसम में करेंगे ना तो जितना भी भेड़ बकरी है ठंड से ही मर जाएंगे। क्लियर है? इसलिए गर्मी के दिनों में उनका बालों को हटाया जाता है। अब देखिए डी नंबर, सामान्यतः रेशम कीट खालिस्तान है। तो आंसर हो जाएगा सामान्यतः रेशम कीट कोकून है। अब देखिए ई नंबर, ई नंबर का क्वेश्चन है, रेशम कीट खालिस्तान की पत्तियों पर पलते हैं। तो आंसर हो जाएगा रेशम कीट सहतूत की पत्तियों पर पलते हैं। क्लियर है ना? अब देखिए एफ नंबर, एफ नंबर का क्वेश्चन है, रेशम रेशे खालिस्तान के बने होते हैं। तो आंसर हो जाएगा रेशम रेशे रेशम कीट के बने होते हैं। क्लियर है? इसे नोट डाउन कर लीजिए। उसके बाद हम लोग देखेंगे थ्री नंबर। थ्री नंबर देखिए, खंड क से खंड ख का सही मिलान करें। तो देखिए ए है अभिमार्जन। क्लियर है? मैंने यहाँ क्रिस क्रॉस किया हुआ है, आपको सीधा सीधा लिखना है आंसर में। क्लियर है ना? तो देखिए ए अभिमार्जन, इसका मैच हो जाएगा काटी गई ऊन की सफाई। फिर बी नंबर देखिए सहतूत की पत्तियां, तो इसका मिलान हो जाएगा तीसरा नंबर का रेशम कीट का भोजन से। जो रेशम कीट है सहतूत की पत्तियां खाती है। क्लियर है ना? अब देखिए सी नंबर याक, याक का मिलान हो जाएगा ऊन देने वाले जंतु। याक ऊन देने वाले जंतु है, उनका बाल काफी बड़ा बड़ा होता है। आप लोग देखे होंगे चित्र में, अगर सच में याक देखें तो भी उनका बाल काफी बड़ा बड़ा होता है। अब देखिए डी नंबर कोकून, कोकून का मैचिंग हो जाएगा रेशम फाइबर उत्पन्न करता है। क्लियर है ना? कोकून क्या करता है? रेशम फाइबर उत्पन्न करता है। इसे नोट डाउन कर लीजिए। फिर हम लोग देखेंगे नेक्स्ट फोर नंबर। फोर नंबर का क्वेश्चन है, किन्हीं दो जंतुओं के नाम लिखें जिनसे ऊन रेशे प्राप्त किए जाते हैं। तो आंसर हो जाएगा पहला भेड़ और दूसरा बकरी। भेड़ और बकरी, इनके बालों को हम लोग ऊन बनाते हैं। क्लियर है? अब देखिए फाइव नंबर का क्वेश्चन, रेशम कीट पालन से आप क्या समझते हैं? तो आंसर हो जाएगा रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम के कीटों को पालना रेशम कीट पालन कहलाता है। क्लियर है ना? बहुत ही आसान है। उसके बाद देखिए सिक्स नंबर, सिक्स नंबर का क्वेश्चन है, भेड़ के कौन से भाग तंतु ऊन बनाने के काम आता है? क्लियर है ना? भेड़ के कौन सा भाग तंतु ऊन बनाने का काम आता है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा तंतु रूपी मुलायम बाल। क्लियर है? तंतु रूपी मुलायम बाल। अब देखिए सेवन नंबर का क्वेश्चन है, ऊन तंतु से ऊन किस प्रकार प्राप्त किए जाते हैं? तो आंसर हो जाएगा, ऊन तंतुओं को मशीन से धागों के रूप में बांटा जाता है, तत्पश्चात उनके गोले बनाए जाते हैं और पैकिंग मशीन से उनकी पैकेजिंग की जाती है। क्लियर है? बहुत ही आसान है, इसे नोट डाउन कर लीजिए। उसके बाद हम लोग देखेंगे एट नंबर। एट नंबर देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप मेरे चैनल को HDS TUTORIAL को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन चली जाए। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ, अपने क्लासमेट के साथ वीडियो को जरूर शेयर करें। अब देखिए एट नंबर का क्वेश्चन। एट नंबर का क्वेश्चन है, कोकुन क्या है? रेशम कीट किस प्रकार कोकुन बनाते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा, कोकुन रेशमी तंतु का एक कोमल आवरण है जो कीड़े द्वारा निस्सारित किए गए द्रव प्रोटीन के कड़ा होने से बनता है। क्लियर है ना? तो देखिए जो रेशम का कीड़ा रहता है, ठीक ना, वह एक प्रोटीन निस्सारित करता है, ठीक ना, और वह कड़ा हो जाता है, मतलब टाइट हो जाता है, मजबूत हो जाता है और वही कोकुन बनता है और वही कोकुन से हम लोग रेशम निकालते हैं। अब देखिए नाइन नंबर का क्वेश्चन, प्राकृतिक एवं संश्लेषित रेशा में क्या अंतर है? तो आंसर हो जाएगा, प्राकृतिक रेशा कुछ वस्तुओं के तंतु पौधों एवं जानवरों से प्राप्त होते हैं जिन्हें प्राकृतिक रेशा कहते हैं, जैसे रुई, जूट, ऊन एवं रेशम। फिर देखिए संश्लेषित रेशा, प्रकृति से प्रेरणा लेकर मनुष्य ने गैर प्राकृतिक स्रोतों से रेशे बनाए हैं, इन्हें संश्लेषित रेशे कहते हैं, जैसे रेयोन, नायलॉन, पॉलिस्टर। क्लियर है? ये सब फैक्ट्री में बनता है, ठीक है ना। अब देखिए हम लोग बढ़ते हैं टेन नंबर की ओर। टेन नंबर का क्वेश्चन है, रीना अपनी मौसी के साथ साड़ी खरीदने दुकान गई। वहां उसने पाया कि संश्लेषित रेशमी साड़ी का मूल्य प्राकृतिक रेशमी साड़ी से कम था। वह जानना चाहती थी कि ऐसा क्यों होता है, पता करें। क्लियर है ना? तो इसका आंसर हो जाएगा, ऐसा इसलिए क्योंकि प्राकृतिक रेशम प्राप्त करना अत्यंत कठिन है। यह एक लंबी प्रक्रिया है जिसमें बहुत अधिक समय लगता है और करोड़ों रेशम के कीट मरते हैं। दूसरी ओर संश्लेषित रेशम एक पूर्णतः मशीनी प्रक्रिया है जिसमें कम लागत आती है। क्लियर है ना? इसीलिए प्राकृतिक रेशम का मूल्य ज़्यादा रहता है और संश्लेषित रेशम से बना कपड़ा का मूल्य बहुत कम रहता है।
इसे नोट डाउन कर लीजिए। यह था हमारा लास्ट क्वेश्चन इस चैप्टर से।